सभी को जितने भी मेरे सेकेंड ईयर के डियर स्टूडेंट हैं सबको स्वागत है। आपको पता है कि आज है आपका मंडे, ठीक है, मंडे। तो जैसे ही वीक की नई शुरुआत होती है हम लोग फिर से शुरू से शुरू कर देते हैं, शुरू सब्जेक्ट से, मतलब स्टार्टिंग सब्जेक्ट से। तो आपको पता है कि मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग वन यह पेपर वन होता है, फर्स्ट सब्जेक्ट है। यह Definition या टर्मिनोलॉजी का चौथा वीडियो है। इसके बाद हम जो है Definition और टर्मिनोलॉजी का वीडियो नहीं लाएंगे, ठीक है। इस सप्ताह में जो है आपके चारों सब्जेक्ट का आखिरी जो है चौथा नंबर का Definition वाला वीडियो आएगा। इसके बाद हम लोग स्टॉप कर देंगे, ठीक है, स्टॉप कर देंगे या कहा जाए तो लगभग लगभग समाप्त ही है। लगभग मैंने आपको पचास से साठ Definition करा दिया सभी सब्जेक्ट में, तो इस हिसाब से लगभग लगभग समाप्त ही है। बचा खुचा जो है आप लोग को मिल जाएगा जब शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन होगा वहाँ तो, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का। और पता है आप लोग को यह सब आपको Nursing Gyan डॉट कॉम पर मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग इसको पढ़ सकते हैं या नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहला कहता है एनेस्थेसिया क्या होता है, ठीक है। एनेस्थेसिया क्या होता है, तो देखिए एनेस्थेसिया को हम लोग हिंदी में जो है निश्चेतक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? निश्चेतक भी कहते हैं, ठीक है ना। तो एनेस्थेसिया रोगी को किसी भी प्रकार के सर्जरी से पूर्व दवाओं के माध्यम से loss of sensation, loss of sensation के मतलब क्या होता है कि संवेदना को लॉस करना, ऐसी स्थिति उत्पन्न करना एनेस्थेसिया कहलाता है। इसके लिए उपयोग में ली जाने वाली दवाइयाँ एनेस्थेटिक एजेंट कहलाती है। एनेस्थेसिया का मतलब होता है कि निश्चेतक यानी loss of sensation. Loss of sensation का सेंसेशन मतलब होता है संवेदना, समझ गए। संवेदना कहने का मतलब होता है कि जैसे सेंसेशन मतलब संवेदना कहने का मतलब होता है अनुभव। जैसे किसी को अगर चीरा लगाना हो, सर्जरी करना हो, तो सीधा अगर उसको बिना एनेस्थेसिया के सर्जरी चीरा लगाने लगेगा तो पता चलेगा कि पेशेंट को कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, ठीक है। एक, एक, एक एक्सीडेंट के तरह व्यक्ति को हो जाएगा, लगेगा। जिस प्रकार से दर्द एक्सीडेंट में होता है उसी प्रकार से चीरा लगाने में, ठीक है, या बहुत सारे माध्यमों में जो है ये चीज़ें किया जाता है, ठीक है। तो यह कंडीशन, यह चीज़ें होता है। अब एनेस्थेसिया जो है मरीज को लॉस ऑफ सेंसेशन यानी सीधा कहा जाए तो जिस जगह पर आपको सर्जरी करना है एनेस्थेसिया अलग-अलग होता है। या तो पूरे सर बॉडी को बेहोशी करना है तो पूरे बॉडी के लिए होता है। अगर प्रॉपर किसी जगह को हमको सर्जरी करना है और हम चाहते हैं कि इतना दूर ही बेहोश हो, इतना दूर ही जो है शरीर का संवेदना जो है समाप्त करना है, तो उसके लिए भी जो है ये काम करता है। मतलब यह संवेदना को क्या करता है, सेंसेशन को समाप्त करता है, जिससे व्यक्ति को कटने फटने पर, चीरा लगने पर कोई अनुभव नहीं होता है, जिससे व्यक्ति को जो है तकलीफ नहीं होती है और सर्जरी आराम से हो जाता है। बातें को समझ गए। चलिए अब आगे है यहाँ पे लोकल एनेस्थेसिया। लोकल एनेस्थेसिया, अब ये सब एनेस्थेसिया के प्रकार है, local anaesthesia, general anaesthesia, spinal anaesthesia, समझ गए। लोकल एनेस्थेसिया को हम लोग स्थानीय एनेस्थेसिया कहते हैं। शरीर के जिस भाग को सुन्न करना होता है स्थानीय एनेस्थेसिया वहाँ लगाए जाते हैं। यह शरीर के सीमित क्षेत्र को प्रभावित करते हैं। लोकल एनेस्थेसिया एजेंट उस क्षेत्र की पेरिफेरल नर्व को ब्लॉक कर देते हैं। अब देखिए होता क्या है, मैं आपको रियलिटी बता देता हूँ। ये जैसे मान गए लोकल एनेस्थेसिया कहने का मतलब होता है स्थानीय, लोकल। जैसे किसी व्यक्ति को मान गए हाथ में सर्जरी करना है, बातें को समझिएगा यहाँ, ठीक है ना। अगर किसी व्यक्ति को हाथ में मान गए उसको टाँका लगाना है, सर्जरी करके टाँका लगाना है, तो ऐसे अगर नॉर्मल आप जाइएगा सर्जरी करने, घाव हो गया है सर्जरी करने जाइएगा, चीरा लगाने, तो व्यक्ति लगाने देगा? बहुत ज़्यादा पेनफुल होगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि अगर हाथ में चीज़ें हैं तो हम चाहते हैं कि सिर्फ हाथ का ही जो है सुन उत्पन्न हो, बाकी शरीर का सुन्नपन उत्पन्न ना हो, सिर्फ हाथ का ही सुन्नपन उत्पन्न करना है, तो उसके लिए हम लोकल एनेस्थेसिया देते हैं। मीन्स जिस जगह जिस बॉडी के भाग में हमको काम करना है, सर्जरी करना है, उसी चीज़ों को उसी भाग में ही हम सेंसेशन को उत्पन्न करेंगे, लॉस ऑफ सेंसेशन को। बाकी बॉडी का कोई ज़रूरत नहीं है लॉस ऑफ सेंसेशन उत्पन्न करना, इसलिए यह उतना ही क्षेत्र को जो है एनेस्थेसिया लगाकर प्रभावित किया जाता है, ठीक है। लोकल एनेस्थेसिया एजेंट उस एजेंट उस क्षेत्र का मतलब जैसे हाथ का हमको सुन्न करना है तो हाथ में लगाकर लोकल एनेस्थेसिया, अब जैसे ही हाथ में लगाया जाता है तो जो पेरिफेरल नर्व होता है, पेरिफेरल नर्व, अब हमारा बॉडी में जो भी हमारे दिमाग को सूचना मिलता है वो नर्व के द्वारा ही मिलता है, क्योंकि हमारे बॉडी के हर एक पार्ट में नर्व है, तंत्रिका है, और वही तंत्रिका जो है आपको आवेग का काम करता है, ब्रेन को सिग्नल देने का काम करता है। तो अगर आपको नॉर्मल तरीके से अगर आप सेंसे लॉस ऑफ सेंसेशन एनेस्थेसिया नहीं दिए हैं और चीरा लगाने लगेगा डॉक्टर, तो क्या होगा, ब्रेन को सिग्नल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगेगा पेशेंट को। लेकिन यह क्या होता है, एनेस्थेसिया देने के बाद जिस भी जगह पर एनेस्थेसिया दिया जाता है वहाँ का जो नर्व होता है ब्लॉक हो जाता है। ब्लॉक होने के बाद वह सिग्नल ब्रेन में नहीं जा पाता है, जिससे पेशेंट को पता नहीं चलता है कि उसके किस जगह पर क्या हो रहा है, ठीक है ना। तो यही एनेस्थेसिया होता है। लोकल एनेस्थेसिया के मतलब होता है अस्थानीय, मतलब सीमित क्षेत्र को अगर सुन्न करना हो तो लोकल एनेस्थेसिया, ठीक है।
अब आता है जनरल एनेस्थेसिया। जनरल एनेस्थेसिया कहने का मतलब होता है जब रोगी के संपूर्ण शरीर को संवेदनहीन, मतलब लॉस ऑफ सेंसेशन, ठीक है, संवेदनहीन करना हो तो रोगी को बेहोश किया जाता है, इसे जनरल एनेस्थेसिया कहते हैं। अब जनरल एनेस्थेसिया को समान एनेस्थेसिया कहते हैं। अब इसमें मान गए किसी व्यक्ति को ऐसा सर्जरी होने वाला है जिसमें व्यक्ति को पूरे बॉडी को ही सुन्नपन करने की ज़रूरत है, तो उस कंडीशन में व्यक्ति के पूरे शरीर, संपूर्ण शरीर को ही जो है संवेदनहीन कर दिया जाता है, लॉस ऑफ सेंसेशन कर दिया जाता है, जिसे हम लोग बेहोशी कहते हैं। अगर संपूर्ण शरीर को लॉस ऑफ सेंसेशन हो जाया मतलब बेहोश हो गया, बेहोश में ही ना होता है कि व्यक्ति को कुछ पता नहीं चलता है क्या हो रहा है उसके साथ, तो वही बेहोशी किया जाता है और इसे ही जनरल एनेस्थेसिया कहते हैं, ठीक है। अब आता है स्पाइनल एनेस्थेसिया। स्पाइनल एनेस्थेसिया कहा जाए तो नाम से स्पष्ट है, स्पाइनल में दिया जाने वाला, ठीक है, स्पाइनल रीजन में। तो इसमें एनेस्थेटिक एजेंट को लंबर क्षेत्र यानी लंबर एरिया के सब आर्केनॉइड स्पेस में प्रविष्ट कराया जाता है, जिससे पैर, पेरिनियम तथा निचले उदर में लॉस ऑफ सेंसेशन उत्पन्न होता है। अगर आपको स्पाइनल एनेस्थेसिया देना है तो मान के किसी को पैर में या पेरिनियम क्षेत्र या निचले पेट के हिस्से में अगर सेंसेशन उत्पन्न करना हो, लॉस ऑफ सेंसेशन, तो उसके लिए हम लोग जो है स्पाइनल एनेस्थेसिया देते हैं, ठीक है। कहाँ कहाँ? निचले क्षेत्र यानी पैर में, पेरिनियम में और पेट के निचले हिस्से में अगर सर्जरी करना है तो उसके लिए लॉस ऑफ सेंसेशन उत्पन्न करना होगा, तो वह जो है किया जाता है लोकल एनेस्थेसिया के जरिए, ठीक है। अब इसमें जो होता है, जो एजेंट दिया जाता है एनेस्थेटिक एजेंट, वह एनेस्थेटिक एजेंट क्या होता है, लंबर एरिया में होता है, ठीक है, लंबर एरिया में, सब आर्केनॉइड स्पेस में। जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको एलपी पढ़ाया था, लंबर पंक्चर पढ़ाया था, ठीक है। तो लंबर पंक्चर में भी जो इंजेक्शन है वह सब आर्केनॉइड स्पेस में ही लगाया जाता है, तो स्पाइनल एनेस्थेसिया भी इसी में लगाया जाता है, ठीक है, सब आर्केनॉइड में भी। तो ये बातें समझ लीजिए। डायफ्राम के निचले स्तर पर की जाने वाली लगभग सभी शल्य क्रियाओं में स्पाइनल एनेस्थेसिया का प्रयोग किया जाता है। स्पष्ट रूप से कह रहा है कि जो दो फेफड़ा होता है, इसके नीचे जो आपका ये डायफ्राम होता है, इस डायफ्राम से नीचे जितने भी लगभग सर्जरी किए जाते हैं वह सब में स्पाइनल एनेस्थेसिया ही दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग को ध्यान में रखना होगा, समझ गए। चलिए अब आता है यहाँ पे क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दिया हूँ कि क्रॉनिक और एक्यूट, क्रॉनिक मतलब होता है लंबे समय, लंबे अवधि की बीमारी, और एक्यूट मतलब होता है अचानक या कुछ दिनों से कुछ सप्ताह तक की बीमारी, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहने का अर्थ होता है कि ब्रोंकाई, ठीक है, दीर्घ, ब्रोंकाई का दीर्घ इन्फ्लामेशन ब्रोंकाइटिस कहलाता है, ठीक है।
मीन्स ब्रोंकाई, ब्रोंकाई आप लोगों को पता होगा कि जैसे एक ट्रेकिया होता है, ठीक है, ट्रेकिया दो भागों में, दो ब्रोंकी में विभाजित हो जाता है, ठीक है, दो ब्रोंकी में विभाजित होता है। इसके बाद फेफड़ा से जुड़ता है, ठीक है, फेफड़ा से जुड़ता है, या फेफड़ा के अंदर बहुत सारे ब्रोंकियाई होता है, ठीक है, बहुत सारे ब्रोंकियाई होता है फेफड़ा के अंदर, ठीक है ना, जाल सा। तो कहता है इसी ब्रोंकाई का दीर्घ इन्फ्लामेशन जो है ब्रोंकाइटिस कहलाता है, ठीक है। अब इसमें ये जो ब्रोंकाई होता है एक नली नुमा होता है जिससे आपको वायु जो है फेफड़ा में जाता है, तो इसी में इन्फ्लामेशन, अब इन्फ्लामेशन के मतलब या सूजन हो सकता है या कोई संक्रमण हो सकता है, ठीक है, चोट लगने से भी हो सकता है। तो यह ब्रोंकाई का लंबे समय से इन्फ्लामेशन ब्रोंकाइटिस कहलाता है, ठीक है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस कहलाता है। काफ़ी लंबे समय से दिन के अधिकांश समय खांसी उठना। अब जैसे ही आपको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस होता है तो दिन के समय बहुत ज़्यादा खांसी उठेगा, श्वसन नलिका में पर्दा होगा, ठीक है, श्वसन जो नलिया होता है उसमें पर्दा होगा, वही क्रोंकाई ब्रोंकाइटिस होने की संभावना को प्रदर्शित करता है। यानी ब्रोंकाइटिस होगा तो यह ज़्यादातर संभावना है कि दिन के समय बहुत ज़्यादा खांसी होगा और जो श्वसन की नली है ब्रोंकाइटिस ब्रोंकियाई जो है उसमें इन्फ्लामेशन होगा, ठीक है, और यही क्रोनिक ब्रोंकाइटिस होने को संभावना प्रदर्शित करता है, समझ गए। अब आता है एम्फाइमा। देख लीजिए एम्फाइसमा होता है, देखिए एक होता है एम्फाइमा और इसके बीच में एस लग जाएगा ना तो यह एम्फाइसेमा होता है। एम्फाइमा का मतलब होता है पस भरना, ठीक है, जो कि यह एम्फाइसमा है। तो एम्फाइसमा का मतलब होता है कि ये क्रोनिक पल्मोनरी डिजीज है जिसमें लंग एल्वोली का असमान विस्तारण हो जाता है। असमान विस्तारण क्यों होता है? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हवा भर जाता है, ठीक है। एल्वोली का तो काम ही है कि हवा भरना, ठीक है। ये एल्वोली जो होता है फेफड़े के अंदर, जैसे ये सब ब्रोंकाई है, इस ब्रोंकाई में आपको बहुत सारे एल्वोली होते हैं, बहुत सारे गुच्छे में एल्वोली होते हैं, ठीक है। यह एल्वोली में वायु भरता है, ठीक है, फ्रेश वायु वापस करता है, फ्रेश वायु वायु को बॉडी को भेजता है और गंदे वायु जो है वापस से छोड़ देता है बॉडी से, ठीक है। एल्वोली, एल्वोली का यही काम है। लेकिन, लेकिन होता क्या है एम्फाइसमा में, एम्फाइसमा में चूंकि यह एक क्रॉनिक पल्मोनरी डिजीज है, मतलब यह लंबे समय की फेफड़ा का समस्या है, जिसमें जो लंग की जो ये गुच्छा वाला एल्वोली होता है यह असामान्य रूप से फैल जाता है, विस्तार हो जाता है। क्यों विस्तार होता है? क्योंकि इसमें असामान्य रूप से वायु का इकट्ठा हो जाना, ठीक है ना, इसके कारण यह फैल जाता है, समझ गए।
अब आता है पल्मोनरी टीबी या इसी को टीबी कहते हैं, इसी को पीटीबी भी लिखेगा या इसी को नॉर्मल टीबी भी लिखेगा, समझ गए। तो क्षय रोग या तपेदिक क्या होता है? क्षय रोग एक संक्रामक रोग है। क्षय रोग क्या है? क्षय रोग एक संक्रामक रोग है, बातें को समझिएगा, ठीक है। क्षय रोग एक संक्रामक रोग है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जीवाणु द्वारा फैलता है एवं मुख्य रूप से व्यक्ति के फेफड़ों को प्रभावित करता है। देखिए टीबी जो होता है यह आपके फेफड़ों को मुख्य रूप से, जिस प्रकार से अस्थमा जो होता है आपके श्वसन नली को प्रभावित करता है, ब्रोंकाइटिस श्वसन नली को प्रभावित करता है, उसी प्रकार से ये जो अपन टीबी होता है यह टीबी आपके डायरेक्टली फेफड़ों को प्रभावित करेगा, फेफड़ा के डैमेज करने लगेगा, ठीक है। यूँ कहा जाए तो यह आपके ये जो जीवाणु होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, यह आपके फेफड़े को खाने लगता है, ठीक है, फेफड़े को प्रभावित करने लगेगा और जितना ज़्यादा फेफड़ा धीरे धीरे प्रभावित होगा उतना ज़्यादा जो है आपके फेफड़े को डैमेज करते चला जाता है, ठीक है ना। तो यही जो है आपका टीबी होता है। बातें को समझ गए। सबसे महत्वपूर्ण याद रखिएगा यह माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस जीवाणु के द्वारा होता है, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अब आता है, अब मैंने ऊपर अभी बताया आपको एम्फाइसमा, वो था एम्फाइसमा जिसमें एल्वोली समान रूप से विस्तार हो जाता है, क्यों? क्योंकि वायु अत्यधिक इकट्ठा होने के कारण एम्फाइसमा में। लेकिन एम्फाइमा क्या है? एम्पाइमा देख लीजिए यहाँ पे एम्फाइमा, ठीक है, इंग्लिश में एम्पाइमा लिखाता है, हिंदी में एम्फाइमा, समझ गए। तो एम्फाइमा में क्या होता है? प्लूरल कैविटी में मवाद एवं अपघटित ऊतकों यानी नेक्रोटिक टिश्यू का जमाव होना एम्फाइमा कहलाता है। एम्फाइमा का मतलब होता है कि जो प्लूरल कैविटी होता है उसमें मवाद, अपघटित ऊतक, पस भर जाना ही एम्फाइमा कहलाता है। चीज़ों को समझ, बहुत इजी है कि फेफड़ा का जो कैविटी है उसमें मवाद, अपघटित ऊतक भर जाना, जमाव हो जाना एम्फाइमा कहलाता है। बातें को समझ गए। चलिए अब आता है गैस्ट्राइटिस। गैस्ट्राइटिस कहने का अर्थ होता है गैस प्लस आइटिस, ठीक है, गैस्ट्राइटिस। गैस्ट्राइटिस कहने का मतलब होता है यह आपके, देखिए गैस जो होता है, गैस्ट्रिक जो होता है, गैस्ट्रिक जूस आपको पता होगा, ठीक है ना, गैस्ट्रिक जूस आप लोगों को पता होगा, यह अमासिक रस इसको कहते हैं, गैस्ट्रिक जूस को अमासिक रस कहते हैं ना, अमासिक रस। तो उसी प्रकार से यह गैस्ट्रिक से गैस्ट्राइटिस बना है, यानी कहीं ना कहीं यह आमाशय को प्रभावित करने वाला है। आइटिस के मतलब ही होता है प्रभावित, ठीक है ना, इन्फ्लामेशन। आमाशय की श्लेष्मा कला का इन्फ्लामेशन गैस्ट्राइटिस कहलाता है। पेट के अंदरूनी सतह होता है, उसमें श्लेष्मा होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, श्लेष्मा झिल्ली होता है पेट के अंदर की अंदरूनी दीवार। अगर उनमें किसी प्रकार के इन्फ्लामेशन हो जाए तो उसे गैस्ट्राइटिस कहते हैं। बातें को समझ गए। चलिए अब आ गया यहाँ पे एक्यूट गैस्ट्राइटिस। एक्यूट गैस्ट्राइटिस कहने का अर्थ होता है अचानक से होने वाला। तो गैस्ट्रिक म्यूकोसा का अचानक इन्फ्लामेशन होना एवं अचानक लक्षण प्रकट होना एक्यूट गैस्ट्राइटिस कहलाता है। यह कम समय अवधि के लिए होता है। एक्यूट का मतलब ही होता है कि कुछ सप्ताह से, कुछ दिनों से लेकर कुछ सप्ताह तक, एक से दो सप्ताह तक रहता है, ठीक है। उसके बाद यह दवाई वगैरह चलने पर ठीक हो जाता है। तो एक्यूट गैस्ट्राइटिस कहने का मतलब है, होगा तो यह पेट के आमाशय के अंदरूनी सतह यानी म्यूकस मेम्ब्रेन को ही क्षतिग्रस्त करेगा, जिससे रस स्रावित होता है। क्योंकि हम लोग जानते हैं अमाशी रस कहाँ से स्रावित होता है, अमाशिक रस अमाशय के अंदरूनी जो दीवार है वहीं से स्रावित होता है। तो उसी दीवार में जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको क्षतिग्रस्त करता है, अचानक इन्फ्लामेशन हो जाता है और अचानक लक्षण प्रकट होते हैं, और यही एक्यूट गैस्ट्राइटिस होता है। यह कम समय के लिए होता है, कम समय अवधि के लिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे है क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस। अब वहाँ पे था कम समय के लिए, बस कुछ नहीं है। यहाँ पे दीर्घकालीन यानी लंबे समय के लिए इन्फ्लामेशन होगा या लंबे समय तक रहता है, इसलिए क्रॉनिक गैस्ट्राइटिस कहते हैं, ठीक है। चलिए अब आता है पेप्टिक अल्सर। देखिए एक अल्सर जो होता है या दो प्रकार के, एक होता है पेप्टिक अल्सर और एक होता है ड्यूडेनल अल्सर, ठीक है। ड्यूडेनल अल्सर ध्यान दीजिएगा। पेप्टिक अल्सर, पेप्टिक अल्सर में ग्रसनी, आमाशय एवं आंत के, छोटी आंत के जो प्रथम भाग होता है अग्रांत जिसको कहते हैं, उसका अंदरूनी सतह म्यूकस मेम्ब्रेन का क्षतिग्रस्त होना एवं घाव बनना पेप्टिक अल्सर कहलाता है। यह घाव आहार नली के म्यूकोलरिस म्यूकोसा तक गहरे हो सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं, पेप्टिक अल्सर जो होता है ड्यूडेनम अल्सर होता है, वो सिर्फ ड्यूडेनम में होगा, ठीक है ना। लेकिन पेप्टिक अल्सर जो होता है यह आपके भोजन नली यानी आहार नाल यानी देख सकते हैं ग्रसनी, ठीक है ना, फेरिंग्स में, ग्रसनी में हो सकता है, या फिर मैं आपको बता दूं आमाशय जो है ये आमाशय में हो सकता है, आमाशय के अंदरूनी सतह पर, ठीक है ना, म्यूकोस मेम्ब्रेन पर, या फिर इससे कनेक्ट जो आंत होता है, छोटी आंत के आगे वाला भाग, इस आगे वाला भाग में जो है आपके जिसको अग्रांत कहते हैं, इसमें हो सकता है, ठीक है। इन सब में होगा तो इसे पेप्टिक अल्सर कहेंगे। और यह घाव आहार नाली से लेकर आपके अग्रांत तक होता है और म्यूकोसा, म्यूकोसा को प्रभावित करता है, यानी अंदरूनी सतह को प्रभावित करता है, जिसमें आपको घाव बनता है, ठीक है, और म्यूकस मेम्ब्रेन अंदरूनी क्षतिग्रस्त होता है, समझ गए। चलिए अब आता है अपेंडिसाइटिस। नाम से यह स्पष्ट है, अपेंडिक्स से ही बना है अपेंडिसाइटिस, समझ गए। अब ये अपेंडिसाइटिस होता है, आपको पता है कि जो बड़ी आंत होता है, समझ गए, छोटी आंत एवं बड़ी आंत के संयोजक स्थल, मतलब मैं आपको अगर बता दूं, ठीक है, मैं आपको बता दूं तो बड़ी आंत, समझ गए, और छोटी आंत के संयोजक स्थल, समझ गए, यानी बड़ी आंत के और छोटी आंत, बड़ी आंत के तो लास्ट वाला मलाशय से कनेक्ट रहता है, तो जो स्टार्टिंग होता है और वहीं से छोटी आंत भी कनेक्ट होता है, समझ गए। तो इन दोनों के जो आपके दोनों के जो संयोजक कनेक्शन स्थल है वहीं पर एक पतला सा अंगुली नुमा संरचना निकला होता है, ठीक है, अंगुलीनुमा संरचना होता है पतला सा, समझ गए। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स में पर्दा होना अपेंडिसाइटिस कहलाता है, ठीक है ना। तो जो <clears throat> अंगुली नुमा संरचना पाए जाते हैं बड़ी आंत और छोटी आंत के संयोजक स्थल पर एक उंगली नुमा पतली सी संरचना होती है और इसी को हम लोग वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, अपेंडिक्स कहते हैं, अपेंडिक्स कहते हैं। और इसमें ही जो है पर्दा होना अपेंडिसाइटिस कहलाता है, ठीक है। चलिए, किसी को नहीं देखते हैं कि अपेंडिक्स का सर्जरी हुआ है, वही रहता है। अब आता है डायलिसिस। डायलिसिस आपको पता है कि किसी का किडनी खराब होने लगता है, ठीक है, खराब हो जाता है तो उसका शरीर से अपशिष्ट पदार्थ बाहर नहीं निकल पाता है, तो यह डायलिसिस एक प्रोसीजर होता है जिसके द्वारा जो है यह दाब और विसरण के उपयोग के द्वारा शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को ब्लड से बाहर निकालता है, ठीक है। डायलिसिस यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को दाब एवं विसरण के द्वारा बाहर निकाला जाता है ब्लड से, ठीक है। तो यही जो है आपका डायलिसिस होता है। मेनली यह अपशिष्ट पदार्थ को बॉडी से बाहर निकालता है दाब और विसरण के द्वारा, ठीक है ना। चलिए, <clears throat> पर्दा क्या होता है? अब इतना ज़्यादा आप पर्दा पढ़ लिए हैं कि अब समझ में नहीं आ रहा होगा पर्दा होता क्या है, तो अभी समझ लीजिए क्या पर्दा होता है, इन्फ्लामेशन। यह जीवित ऊतकों को किसी चोट या संक्रमण के दौरान होने वाले स्थानीय प्रतिक्रिया है या क्षति है। मैंने पहले ही बता दिया, यह चोट या संक्रमण के कारण होता है और जिस भी जगह पर होगा वहाँ का ऊतक में रिएक्टिव रिएक्शन होने लगता है, प्रतिक्रिया होने लगता है, ठीक है, जो कि सुरक्षात्मक प्रकृति की होती है। जो किस प्रकार की होती है? सुरक्षात्मक प्रतिक्रिया प्रकृति की होती है। शरीर के विभिन्न अंगों में होने वाले प्रदाह स्थिति को अनुलग्न मतलब सफिक्स आइटिस के साथ जोड़कर लिखते हैं। जैसे अभी पढ़ाया मैंने, अपेंडिक्स में आइटिस जोड़ देंगे, अपेंडिसाइटिस हो जाएगा। ब्रोंकाइटिस, ठीक है ना, ब्रोंकी, ठीक है, ब्रोंकी में हम लोग आइटिस जोड़ दिए तो ब्रोंकाइटिस हो गया, समझ गए। इसी प्रकार से आइटिस लास्ट में जिसके भी देखिएगा समझ जाइएगा कि वह इन्फ्लामेशन है, समझ गए। चलिए अब आता है यहाँ पे विभिन्न प्रकार के शौक होते हैं। आघात, शौक मतलब क्या होता है? आघात लग जाना, ठीक है, एक प्रकार से बेहोशी हो जाना, समझ गए। तो कार्डियोजेनिक शॉक, कार्डियोजेनिक शॉक नाम से स्पष्ट है, हृदयघात शॉक, ठीक है ना। तो हृदय की बीमारी, हृदय के चोट, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन एमआई, ठीक है, के कारण शरीर को रक्त प्रवाह की कमी होने से उत्पन्न होने वाले शॉक कार्डियोजेनिक शॉक है। अब आपको पता है कि हार्ट का हमारा काम क्या है? ब्लड सप्लाई करना बॉडी के अन्य हिस्सों में। अब मानिए हार्ट खुद बीमार पड़ जाएगा, हार्ट खुद को चोट लग जाएगा या हार्ट अटैक आ जाएगा, तो इस कारण यह शरीर को रक्त प्रवाह नहीं कर पाएगा, कमी हो जाएगा। और इस कारण जैसे ही ब्लड बॉडी को नहीं मिलेगा अचानक से, तो व्यक्ति को शॉक लग जाएगा। और इस प्रकार के जो शॉक होगा वह कार्डियोजेनिक शॉक होगा, क्योंकि यह हार्ट के कारण व्यक्ति में लगा है शॉक, समझ गए। चलिए अब आता है यहाँ पे हाइपोवोलेमिक शॉक। हाइपोवोलेमिक शॉक के मतलब होता है कि बॉडी के वॉल्यूम मतलब आयतन में कमी आ जाना। आयतन में कमी कहने का मतलब है कि तरल में जैसे ही कमी आ जाएगा अचानक से, अचानक से बॉडी को पाँच, पाँच हमेशा पाँच जो है लीटर तरल की आवश्यकता है, बॉडी में रहना चाहिए। लेकिन अचानक से किसी कारण से इसमें ब्लड वगैरह भी इंक्लूड हो जाएगा तरल में, लेकिन अचानक से मान गए किसी पेशेंट को भारी एक्सीडेंट हुआ और उसमें से तीन के जी ब्लड निकल गया, तो क्या होगा, मतलब बहुत ज़्यादा ब्लड निकल गया, यानी तरल की कमी हो गई। अब जैसे ही तरल की कमी होगी तो उसके बॉडी में जो शॉक लगेगा, आघात लगेगा, वह हाइपोवोलेमिक वाला शॉक होगा। चाहे अचानक से बहुत इतना ना ज़्यादा लूज मोशन हो गया, तरल की कमी हो गई कि, तो ये चीज़ें समझ गए कि हाइपोवोलेमिक शॉक क्यों लगता है। तो किसी भी कारण से शरीर में से अत्यधिक मात्रा में तरल या रक्तस्राव होने के कारण उत्पन्न होने वाला हाइपो शॉक जो है हाइपोवोलेमिक शॉक कहलाता है। अब जैसे मान के किसी को बहुत ज़्यादा दस्त, लूज मोशन होने लगे तो इस कंडीशन में भी बॉडी में बहुत ज़्यादा तरल की कमी हो जाती है और शरीर को जो शॉक लग जाएगा वह वाला जो शॉक, और उस स्थिति में जो शॉक लगेगा वह क्या होगा, तरल की कमी से होगा, इसलिए हाइपोवोलेमिक शॉक कहेंगे। मान गए एक्सीडेंट हुआ, बहुत ज़्यादा ब्लड निकल गया, व्यक्ति बेहोश हो गया, शॉक लग गया, तो वह वाला जो शॉक होगा वह भी हाइपोवोलेमिक शॉक होगा, क्योंकि ब्लड भी एक तरल है, ठीक है। तो शरीर से किसी भी कारण से तरल निकल जाए, चाहे ब्लड निकल जाए और उससे शॉक लगे तो वह हाइपोवोलेमिक शॉक होगा, ठीक है। चलिए अब आता है आज की वीडियो का लास्ट है, ये सब शॉक का प्रकार है। आप लोग जब शॉक पढ़िएगा तो वहाँ पर ये सब प्रकार आपको मिल जाएगा, ठीक है। एनाफाइलेटिक शॉक, एनाफाइलेटिक शॉक का कहने का क्या मतलब होता है, तो किसी भी गंभीर एलर्जिक रिएक्शन के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाला शॉक एनाफाइलेटिक शॉक कहलाता है। एनाफाइलेटिक शॉक कहने का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति को किसी चीज़ से एलर्जी है और वह एलर्जी अचानक से व्यक्ति में बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो गया, ठीक है, और वह व्यक्ति बेहोश हो गया, आघात लग गया, शॉक लग गया, तो वह जो शॉक होगा वह एनाफाइलेटिक शॉक होगा, क्योंकि वह एलर्जी के कारण उत्पन्न हुआ है और एलर्जी के गंभीर एलर्जी के कारण अगर शॉक लगता है तो वह एनाफाइलेटिक शॉक कहलाता है। समझ गए चीज़ों को? तो ये सारे चीज़ मैंने आपको समझा दिया, उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। और मैं आपसे ही कहूँगा कि आप Nursing Gyan डॉट कॉम पर जाइए और वहाँ पे सेकेंड ईयर में आप एम एस एन वन में देखिएगा क्यूबी Definition वाला ऑप्शन में, तो वहाँ पर क्यूबी वाला Definition वाला में सारे Definition एक ही जगह पर मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, अपना ख्याल।